Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये रेसिपी बहुत ही आसान है और जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसे बनाने के लिए यूज़ किया हुआ है वो सभी हम सभी के घर में हमेशा अवेलेबल होता है। तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं, चाहे किसी का बर्थडे हो, एनिवर्सरी हो या फिर जैसे कि क्रिसमस आने वाली है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही फटाफट से बन जाती है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें और हमेशा की तरह अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया हुआ है और मैंने हाफ़ कप सूजी ली हुई है। फ्रेंड्स आपको एक कप ले ली और उसी से आप सारा मेज़रमेंट करें। तो सबसे पहले ना हम क्या करेंगे, एक जार लेंगे और इसमें मैंने सूजी को ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स आप ना यहाँ पे बारीक वाली सूजी का ही यूज़ करें। तो यहाँ पे मैंने सूजी को डाल दिया और इसके बाद मैंने इसमें शुगर ऐड कर दिया है और हमें इसका ग्राइंड करके पाउडर बना लेना है ताकि शुगर का ही पाउडर बन जाए और जो हमारी सूजी है वो भी हमारी बारीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारा शुगर है और जो सूजी है वो अच्छी तरह से ग्राइंड हो गया है और ये पाउडर बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसी में आज हम अपना बैटर बनाकर तैयार करेंगे। बैटर बनाने में आपको बहुत ही कम टाइम लगेगा, बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैदा डाल देंगे और यहाँ पर मैंने दही ऐड कर दी है। दही मैंने ज़्यादा नहीं, हाफ कप दही ऐड की है और इसके अलावा इसमें मिल्क ऐड कर देंगे। मिल्क ऐड कर देने के बाद इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देना है और हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है और हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बैटर बन करके तैयार हो चुका है, बिल्कुल स्मूथ है। तो अब हम इसे एक कंटेनर में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स इस तरह से बैटर बनाकर तैयार करने से ये आपका बहुत सारा टाइम बचा देता है, आपकी बहुत सारी मेहनत बचा देता है और बैटर बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है और जो केक है वो भी बहुत टेस्टी और स्मूथ बनता है। तो अगर आप कभी हड़बड़ में बना रहे हो और आपको लग रहा है कि इतनी जल्दी कैसे होगा, तो आप इस तरह से बैटर बनाएं, आपका बहुत ही टाइम बच जाएगा। तो यहाँ पर एक कंटेनर में मैंने इसे निकाल लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर। यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर लिया हुआ है और साथ ही में थोड़ा सा यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड कर दूँगी। इससे जो हमारा केक बनता है वो काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। बस इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला करके मिक्स कर देंगे। और क्योंकि आज हम केक बेक करने वाले हैं कढ़ाई में, इसीलिए मैंने कढ़ाई में नमक डालकर और इसे गर्म होने के लिए रख दिया है। एक्चुअली मैंने इस नमक को पहले भी कई बार यूज़ किया हुआ है, तो इसीलिए इसका रंग ऐसा है। तो कढ़ाई को हम होने देते हैं गर्म और तब तक हम क्या करेंगे कि अपना बैटर यहाँ पे फटाफट से रेडी करेंगे।
इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देने के बाद इसमें ऑयल डाल दे रही हूँ और ऑयल डाल देने के बाद इसे हमें अच्छी तरह से फेंट लेना है। फेंटने वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप इसे एक ही डायरेक्शन में फेंटे लगातार चलाते हुए। तो बैटर हमारा हो चुका है रेडी अच्छी तरह से, क्योंकि आज हम इस केक को दो रंग में बनाने वाले हैं। तो हमें क्या करना है कि इसे ना हमें दो भागों में बांट देना है। एक हम साइड कर देते हैं और ये जो दूसरा वाला है उसे हम क्या करेंगे, इसमें हम फूड कलर डालेंगे। तो एक को मैंने सिंपल रहने दिया है, वो उसी रंग में रहेगा और इसमें हम फूड कलर ऐड कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे ना ये रेड चेरी फूड कलर लिया हुआ है, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। कलर इसमें ऐड कर देने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है और हमारी सारी तैयारियां हो गई हैं। फटाफट से हम इसे एक कंटेनर में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे केक को बेक करने के लिए ये एक बर्तन लिया हुआ है जिसमें मैंने ऑयल डालकर और इसे अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। फ्रेंड्स, आप इसे ऑयल से ग्रीस करना बिल्कुल ना भूलें, वरना केक निकालने में हमें दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे कि केक के बैटर को डालेंगे। तो यहाँ पे पहले क्या करें कि एक दो चम्मच हमें डालना है, जो हमने बिना कलर के हमारा जो बैटर था वो हमें डालना है एक दो चम्मच। इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हमने जिसमें फूड कलर मिलाया है वो बैटर हमें इसमें एक चम्मच ऐड करना है। तो इसी तरह से ना एक एक चम्मच वो डालते जाएंगे बिना कलर वाला और एक एक चम्मच ये फूड कलर वाला इसमें डालते जाएंगे। फ्रेंड्स, आई होप कि आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर हेल्पफुल रहा आपके लिए तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। तो यहाँ पे इस तरह से करते हुए आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा डिज़ाइन है कुछ इस तरह से बन चुका है। और अब हम फाइनली इसमें जो लुक देंगे कि क्या करेंगे, एक टूथपिक ले लेंगे और कुछ इस तरह से ना बैटर को बीच से करते हुए पीछे की तरफ ले जाएंगे। तो ये आपका बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनकर तैयार होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा कढ़ाई है वो अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इसके ऊपर एक स्टैंड मैंने रख दिया है। आपके पास कुछ ना हो तो आप सिंपल कोई स्टील की कटोरी या कोई बर्तन रख दें जिससे वो हल्का सा ऊंचाई पर आ जाए। इसमें केक का बैटर वाला बर्तन डाल देंगे और अब हमें इसे ढक करके ना अच्छी तरह से पकाना है। पहले इसे पाँच मिनट हाई फ्लेम पे पकाएंगे और बाकी के पच्चीस से तीस मिनट हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना है। आप इसे बीच में चेक करते भी रहें, टूथपिक या फिर आप नाइफ़ की मदद से चेक करते रहे कि जो आपका केक है वो अच्छी तरह से बेक हुआ है या नहीं। तो मेरा केक अच्छी तरह से बेक हो चुका है। आप देख सकते हैं कि जो मेरा नाइफ़ है बिल्कुल क्लियर निकला है, यानी कि हमारा जो केक है कम्प्लीटली बेक हो चुका है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके केक को निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लेंगे। हल्का सा ठंडा हो जाने दें, इसके बाद ही आप उसे निकालें। निकालने में आसानी होगी, गर्म में निकालने से थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो जब हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो केक को निकाल लेंगे नाइफ़ की मदद से, साइड से घुमाते हुए, तो ये आसानी से निकल आता है। एक प्लेट रखेंगे और अब इसे पलट देंगे।
ऊपर से हल्का सा टैप करेंगे और केक हमारा बहुत ही आसानी से निकल आएगा। तो ये हमारा केक बन करके तैयार हो चुका है। काफ़ी अच्छी तरह से पक भी गया है और अगर सॉफ्टनेस की बात की जाए तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हमारा केक बन करके तैयार हुआ है, सुपर स्पंजी बना है। तो जो हमारा केक है वो तो बन के तैयार है। मैं आपको एक बार कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए सुपर सॉफ्ट बना है फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें। आप इसे कभी भी ट्राई कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपका कभी कुछ मीठा सा खाने का मन कर रहा है तो बहुत ही कम टाइम में कम सामान से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो हमारा केक बनकर तैयार हो चुका है। तब आप सोच क्या रहे हैं फ्रेंड्स, फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। और आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और जाने से पहले अगर अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ आपसे ऐसे ही किसी दूसरी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks a lot for watching this video and stay happy, stay healthy, stay connected.